ओके सो अहमदाबाद लेग खत्म हो चुका है एंड आज से शुरू होगा बेंगलोर का लेग एंड पहला मुकाबला खेला जाएगा Bengaluru Bulls versus Dabang Delhi के बीच में। एंड ये बहुत ही बड़ा मुकाबला होने वाला है because दोनों ही टीम्स अभी तक एक भी मुकाबला नहीं जीती है एंड दोनों में से किसी एक टीम को पहला जीत मिल सकता है। एंड कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी, आइए इस मैच का डिटेल में प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैच की इंफॉर्मेशन पे नजर डाल लेते हैं। मैच नंबर ट्वेल्व है जो यहाँ पे Bengaluru Bulls versus Dabang Delhi के बीच में खेला जाएगा रात के आठ बजे श्री कंतीरवा इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स अब तक बीस बार भिड़ चुकी है, जहां पे बेंगलुरु बुल्स की टीम नौ बार जीती है, दबंग दिल्ली की टीम नौ बार जीती है एंड दो बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। लास्ट टाइम जब दोनों ही टीम्स आमने सामने भिड़ी थी तो बेंगलुरु बुल्स की टीम ने दबंग दिल्ली को हराया था। पीके लाइन का जो एलिमिनेटर एक मुकाबला था जहां पे बेंगलुरु बुल्स की टीम ने दबंग दिल्ली को 56-24 के स्कोर से हराया था। दोनों टीम्स के Starting 7 पर नजर डाल लिया जाए, बेंगलुरु बुल्स से शुरुआत किया जाए तो आप देख सकते हो हमें देखने को मिल जाएंगे विकास कंडोला, भरत हुड्डा, नीरज नरवाल, सुजीत सिंह, विशाल लाथर, सौरभ नंदल एंड अमन अंतिल देखने को मिल जाएंगे। एंड वहीं पे बात की जाए दबंग दिल्ली की तो दबंग दिल्ली के Starting 7 में देखने को मिल जाएंगे नवीन कुमार, आशु मलिक, मीटू शर्मा, मोहित, हिम्मत अंतिल, योगेश एंड विशाल भारद्वाज। तो ये यहाँ पे दबंग दिल्ली की Starting 7 रहने वाली है। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ जिन्होंने भी क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को ज्वाइन कर लिया है उनके लिए बहुत ही अच्छी बात है because last के दो दिन के जो प्रेडिक्शन है बिल्कुल एक्यूरेट जा रहे हैं। कल के दो मैचेस के प्रेडिक्शन की बात कर लिया जाए तो कल का जो पहला मुकाबला था बंगाल जयपुर का, इन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि बंगाल जीतेगी एंड मुकाबला तो टाई हुआ लेकिन बंगाल की टीम वो मुकाबला जीती गई थी। एंड दूसरा मुकाबला गुजरात एंड पटना का था तो मैंने प्रेडिक्ट किया था कि गुजरात की टीम जीतेगी लेकिन उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि पटना की टीम जीतेगी एंड वैसा ही हुआ, पटना पायरेट्स की टीम वो मुकाबला ईजिली जीत गई। तो लास्ट के फोर मैचेस की बात की जाए जिसमें से तीन करेक्ट गए, एक इनकरेक्ट तो नहीं कह सकते because वो मैच टाई हुआ। तो दोनों दिन के जो प्रिडिक्शन थे बिल्कुल एक्यूरेट गए एंड ऐसी आपको एक्यूरेसी के लिए क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा एंड साथ ही साथ आपको डेली फैंटेसी की टीम्स भी प्रोवाइड किया जाएगा। हमारी चैनल है, आपको बस फटाफट जाके ज्वाइन कर लेना है। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर लेते हैं तो यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स के टीम में रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे विकास कंडोला, भरत हुड्डा एंड नीरज नरवाल। वहीं पे दबंग दिल्ली के रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे नवीन कुमार, आशु मलिक एंड मीटू शर्मा। तो साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे दबंग दिल्ली का जो रेडिंग लाइनअप है ज़्यादा स्ट्रांग है because Bangalore के जो रेडर्स थे लास्ट मैच में अच्छा नहीं खेले थे। मुझे लगता है कि दबंग दिल्ली का पलड़ा भारी रहेगा। लेकिन डिफेंस की बात की जाए तो चाहे वो बात हो कवर की, चाहे वो बात कॉर्नर पोजीशन की हो, सुरजीत सिंह, विशाल लाथर काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। वहीं पे मोहित हिम्मत अंतिल अच्छा नहीं खेले थे। कॉर्नर डिफेंस में सौरभ नंदल, अमन अंतिल अच्छा खेले थे, वहीं पे योगेश विशाल भी अच्छा खेले थे। लेकिन एक्सपीरियंस की बात की जाए तो मुझे लगता है कि बेंगलुरु बुल्स का जो कॉर्नर डुओ है वो ज़्यादा एक्सपीरियंस है। तो डिफेंस के मामले में बेंगलुरु बुल्स की टीम आगे चल रही है, वहीं पे रेडिंग के मामले में दबंग दिल्ली की टीम आगे चल रही है। अब देखते हैं कि जब दोनों टीम्स भिड़ेगी आज तो क्या होता है। अब यहाँ पे बात करते हैं उन प्लेयर्स के बारे में जिन पे सबकी नजरें रह सकती है। बेंगलुरु बुल्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि विशाल लाथर पे सबकी नजरें रहेगी। विशाल लाथर ने अब तक दो मैचेस खेले जिसमें सात टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है एंड मुझे लगता है कि इन पे नजरें रहेगी, अच्छा परफॉर्मेंस आज के मुकाबले में दिखा सकते हैं। वहीं पे दबंग दिल्ली की बात की जाए तो दबंग दिल्ली की टीम से मुझे लगता है कि नवीन कुमार पर रहेगी, because पहले मुकाबले में चौदह रेड पॉइंट स्कोर करना एंड वो भी तमिल थलाइवास के अगेंस्ट, तो मुझे लगता है कि यह अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे तीन प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते। मेरा पहला प्रेडिक्शन ये है कि दो प्लेयर्स दबंग दिल्ली के टीम से सुपर टेन स्कोर करेंगे। अब वो दो प्लेयर्स कौन हो सकते हैं? नवीन कुमार एंड आशु मलिक हो सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि ये मुकाबला बहुत ही वन साइडेड जाएगा, आ, ऐसा मुझे लगता है, मतलब कि फर्स्ट हाफ के बाद ही क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी। एंड तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि बेंगलुरु बुल्स की टीम वो मुकाबला जीतने वाली है। अब ये तो मेरा प्रेडिक्शन है, अगर आपको एक्यूरेट जानना है तो आप क्रिकेट गली फैंटेसी पे चेकआउट कर सकते हो जब लाइन अप अनाउंस हो जाएगा। अब आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? बेंगलुरु बुल्स लग रहा है तो आप रेड हार्ट कमेंट कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि दबंग दिल्ली जीतेगी तो आप पर्पल हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए टॉप टेन रेडर्स अगर आपको जानना है अहमदाबाद लेग कंप्लीट होने के बाद तो आप लेफ्ट साइड पे उसे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे PKL Season 10 का नया पॉइंट्स टेबल मैंने बताया है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.